आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमारे पास एक रॉड है जिसकी लेंथ दी हुई है थर्टी सेंटीमीटर और उसका मास दिया हुआ है थ्री के जी। उन दोनों को इनके दोनों एंड से अलग अलग फोर्स से पुल किया जा रहा है। तो एक तरफ जो फोर्स अप्लाई किया जा रहा है वो ट्वेंटी न्यूटन और दूसरी तरफ जो फोर्स अप्लाई किया जा रहा है वो थर्टी टू न्यूटन है। पूछ क्या रहा है, find the force exerted by twenty centimetre part of a rod on the ten centimetre part. और ये गिवन है कि सारे जो सरफेसेस हैं वो कैसे हैं, स्मूथ सरफेस हैं। तो इसको हम कैसे कर सकते हैं, अगेन फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे। तो ये हमारे जो टेन सेंटीमीटर का पार्ट होगा और ट्वेंटी सेंटीमीटर का पार्ट होगा, इनकी इनकी जो टोटल मास है वो थ्री के जी है। तो जो टोटल मास है वो हमारे पास थ्री के जी है। तो टेन सेंटीमीटर का पार्ट और ट्वेंटी सेंटीमीटर के पार्ट का कि यदि अलग-अलग मास हम कैलकुलेट करें तो वो हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसका जो इतने टेन सेंटीमीटर पार्ट का मास होगा वो हो जाएगा ten divided by total mass thirty into three, इतना केजी मास टेन सेंटीमीटर वाले पार्ट को मिलेगा और twenty divided by total mass thirty into three इतना से केजी मिलेगा वो ट्वेंटी सेंटीमीटर वाले पार्ट को मिलेगा। तो ये आ जाएगा हमारे पास वन के जी और यहाँ से ये जो आएगा ये आएगा टू के जी। तो दोनों टेन सेंटीमीटर वाले पार्ट और ट्वेंटी सेंटीमीटर वाले पार्ट का हमने मास निकाल लिया कि जो मास डिस्ट्रीब्यूट होगा टेन सेंटीमीटर में वन के जी जाएगा और ट्वेंटी सेंटीमीटर में डिस्ट्रीब्यूट होगा टू के जी जाएगा। टोटल मास हमें गिवन थी थ्री के जी। अब हम इसको सेपरेटली वन के जी और टू के जी टू के जी के लिए दो अलग अलग बॉडी के लिए एफ बी डी बनाएंगे और उसके बाद हम force exerted by twenty on ten निकालेंगे which is also equal to force exerted by ten centimetre part on twenty centimetre part. तो ये इक्वल होगा। तो इसको हम कैसे कर सकते हैं, अब फ्री बॉडी डायग्राम। तो ये हमारा कुछ इस तरीके से हो गया। ये हो गया हमारा टेन सेंटीमीटर का पार्ट और ये जो हो गया हमारे पास ये हो गया ट्वेंटी सेंटीमीटर वाला पार्ट जिसकी लेंथ थोड़ी सी लंबी होगी। अब हमने क्या करना है, एफ बी डी बनाना है। इस पे ट्वेंटी न्यूटन का फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है। ये यदि ट्वेंटी न्यूटन है तो ये भी ट्वेंटी न्यूटन है, सेम फोर्स अप्लाई होगा। इस पे थर्टी टू न्यूटन का फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है। ये फोर्स थोड़ा बड़ा होगा क्योंकि मैग्नीट्यूड बड़ी है, थर्टी टू न्यूटन बड़ा है ट्वेंटी न्यूटन से, तो इसका मैग्नीट्यूड मैंने थोड़ा बड़ा दिखा दिया।
Let us suppose जो कंटैक्ट फोर्स अप्लाई हो रहा है वो कोई कंटैक्ट फोर्स जिसको हम नाम दे देते हैं आर का कंटैक्ट फोर्स, ये अप्लाई हो रहा है जो कि टेन सेंटी ट्वेंटी सेंटीमीटर ने टेन सेंटीमीटर के ऊपर अप्लाई किया है। तो टेन सेंटीमीटर वाला भी सेम उतने का ही कंटैक्ट फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में अप्लाई करेगा। तो इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेज होंगे NEWTON'S THIRD LAWS OF MOTION से। और लेट अस सपोज ये अनबैलेंस्ड फोर्स है, दोनों क्या है अनबैलेंस्ड फोर्स है, ये ट्वेंटी है ये थर्टी टू न्यूटन है, दोनों के फोर्स में कुछ डिफरेंस है। यदि जीरो होता तो ये बैलेंस्ड फोर्स होता, तब इसमें मूवमेंट नहीं होता। तो अभी ये अनबैलेंस्ड फोर्स है तो इसमें एक एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगा और ये जो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हो जाएगा वो ट्वेंटी सेंटीमीटर जो ज़्यादा वाला पार्ट है इस डायरेक्शन में एक्सेलरेट करेगा। क्यों? क्योंकि इधर का जो फोर्स है वो ज़्यादा है, तो जो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगा वो इस डायरेक्शन में, let us suppose a acceleration produce हुआ, तो ये जो एक्सेलरेशन है हम यहाँ भी दिखा देंगे कि इस बॉडी में ये एक्सेलरेशन जो है वो प्रोड्यूस हुआ है। तो ये एक्सेलरेशन क्या है, ए है। फोर्सेस क्या क्या थे, ये था हमारे पास ट्वेंटी न्यूटन का फोर्स, ये कंटैक्ट फोर्स था जिसको हम एन नाम दे दे रहे हैं, ये भी कंटैक्ट फोर्स था, same equal and opposite contact force थे, इसको हम एन नाम देते हैं, इसको हम थर्टी टू न्यूटन का फोर्स यहाँ था। तो हम एफ बी डी लिखेंगे तो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से, हम फोर्स बैलेंस इक्वेशन लिखेंगे तो हम कुछ इस तरीके से ले लेंगे। और ये कितना केजी था, वन केजी, और ये कितना केजी था, टू केजी। तो फोर्स बैलेंस इक्वेशन से वन केजी राइट डायरेक्शन में एक्सेलरेट हो रहा है तो एन माइनस ट्वेंटी, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, n minus twenty is equal to one into a which is a. Two K G के लिए लिखेंगे तो ये क्या यहाँ से क्या आ जाएगा, thirty two minus N is equal to two A. Net force क्या हो जाएगा, thirty two minus N this is equal to two A. हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए नेट फोर्सेस जो होगा वो क्या होगा, जो कंटैक्ट फोर्सेस है। तो contact forces, contact forces find out करने के लिए सबसे पहले हम एक्सेलरेशन फाइंड आउट करेंगे, क्योंकि एक्सेलरेशन हमें पता नहीं है। तो दोनों इक्वेशन को हम क्या करते हैं, प्लस कर देते हैं। तो यहाँ से थर्टी टू माइनस ट्वेंटी कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा कुछ वन टू ट्वेल्व आ जाएगा। यहाँ से ये थ्री ए आ जाएगा प्लस करने पे, यहाँ से एक्सेलरेशन जो आएगा वो फोर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आ जाएगा। तो ये हमारे पास एक्सेलरेशन आ गया। अब कंटैक्ट फोर्सेस को हमने एन बोल रखा है, तो ये एन यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, N is equal to twenty plus A, यहाँ से हम लिख सकते हैं। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ट्वेंटी प्लस ए क्या है, फोर, तो कंटैक्ट फोर्सेस कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फोर न्यूटन जो आएगा हमारे पास कंटैक्ट फोर्स आएगा, जो वन के जी टू के जी के ऊपर अप्लाई कर रहा है और टू के जी जो है वो जो वन के जी के ऊपर, दोनों सेम फोर्सेज होंगे। तो वो हमारे पास कितना आ गया, ट्वेंटी फोर न्यूटन का फोर्स आ गया। पूछा क्या गया था, all the surfaces are smooth, find the force exerted by twenty centimetre rod on the ten centimetre rod. तो वो हमारे पास कितना आ गया, ट्वेंटी फोर न्यूटन। तो ट्वेंटी फोर न्यूटन जो होगा वो हमारा आंसर हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।